नमस्कार, न्यूस क्लिक में आपका स्वागत है आज 2023 के सितंबर की 28 वी तारीक पर शहीद भगत सिंग की जन तिती पर फिर एक सवाल देश के सामने है कौन असली हकदार है शहीद भगत सिंग की दरोहर के? इस सवाल से जुड़ा एक और सवाल है कि भगत सिंग को आजादी के नायक के रूप में क्यूं और कैसे पूरे हिंदुस्तान में देखा जाने लगा? अंग्रेजी शासकों ने 1931 में भगत सिंग को फांसी का फंदा पहनाया इस से पहले के करीब एक दशक में पूरे हिंदुस्तान में कहीं ऐसी घटनाए घटी जिन्होंने आवाम में हताशा भर दी 1919 का जलियावाला बाग हत्याकान, 1927 का साइमन कमिशन और इसी कड़ी में 1928 में लाहोर में लाला लाश पत्राई की हत्या फिर आया जवाब आजादी का संघर्ष करने वाले भगत सिंग और उनके साथियों का जॉन सॉंडर्स की 1927 में हत्या और 1929 में सेंट्रल असेंबली में बॉम्बिंग आईए बात करते हैं भगत सिंग की इस विरासत के बारे में न्यूस क्लिक के खास महमान जाने माने इतिहासकार प्रफेसर S. इर्फान हबीब से वो हमारे को बताएंगे कि किस माहौल में भगत सिंग आजादी की जंग के प्रेर नासोत बने प्रफेसर हबीब हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया ये तो हर साल हम लोग याद करते हैं शहीद भगत सिंग को लेकिन उनका समय कैसा था और वो भगत सिंग से शहीद भगत सिंग बनने का जो टाहिम था जो माहौल था उस समय का आज हम उसके बारे में थो जिसने कहीं ना कहीं शहीद भगत सिंग को जो भुचर्चित जो एक उनका जो चरित्र है वो सामने लाया उसके बार में पहले बताईए पहले तो मैं जब इस विशह पर बात करता हूं तो मैं अक्सर उनीसो बीस का जो पूरा देशक है इसकी बात करनी चाहिए क्योंकि में ही उनका उनका पूरा जो कांतेकारी जीवन है या राजनीतिक जीवन शुरू हुआ उन्योसर बीस का दर्शक में मागांधी की की एंट्री होती है हमारे देश की राजनीती में एक बड़े अंदोलन के साथ पहला मास मूव्मेंट जिसको कह सकते हैं चंपारन के बाद इंपारन फिर भी एक लिमिटेट था नौन कोपरेशन मूव्मेंट पूरे देश में पहला भगस सिंग जैसे नौजवान चंद शेकर जाजाज जैसे नौजवान और बहुत सारी लोग उस अंदोलन से जुड़े मातमा गांधी की उस कॉल को उन्होंने उन्होंने एक चैल मायूसी का आसर भगस सिंग जैसे नौजवानों पर भी पड़ा चंद शेकर आजाजाज जैसे नौजवानों पर पड़ा और इन लोगों ने महसूस किया कि हम हमें नहीं लगता है कि गांधी के नेतरत में या गांधी की विचारधारा के के तले या को एक्सेप्ट करते चल्दी इसलिए हमें अपना रास्ता आलब ढूना चाहिए तो यह एक शुरुवात होती है भगस सिंग की उननीस सो बीस के दर्शक में और उस वक्त नौजवान है इस्टूड़न्ट है भगस सिंग उनके और साथी सुखदेव वगरा उस सब स्टूड़न्ट ही थे लिए अपने जो अगर का पीरिद था उसको उनौने ज़ादे मैठोट देना शूरु किया नौजवानों को कैसे जोड़ा जाए नोजवानों को देश की आजादी के साथ कैसे जोड़ा जाये? देश के बदलने के लिए कैसे जोड़ा जाये? क्योंकि ये एक जरू concurरी ही चीझ है इसकी बात हम बाद में भी कर सकते हैं, लेकि शुरुवात से ही करनी चाहिए, क्योंकि ये उद्देश है, उनका विल्कुल सामने था शुरू से ही, कि देश में ऐसा देश होना चाहिए, जिसमें सांपरदाइकता ना हो, जिसमें जातिवाद ना हो, जिसमें अमेरी गरीद का पर्फ मिठ जाए, कम से कम बात की जाए, जिसमें शोषन किसी प्रकार का भी शोषन एक मनुश्य दूसरे मनुश्य का ना करे, इस तरह का होना चाहिए, तो वही अजादी उनकी लिए महतपून अजादी थी, यह नहीं कि अंग्रेज चले जाएं और काले अंग्रेज खब्जा लें यह उन्होंने उसके बारे में लिखा भी बाद में बार बार अपने बहुत सारे लेटर्स में, लेकों में, बैनिफेस्टों में, जगा जगा इस बात को रिपीट किया, इन सब बातों को जो मैंने भी तुम्हारे सामने रखी चार-पांच चीजे और बहुत सारी है लेकिन यह महत्वपूर्ण है उसके बाद भगर सिंग का जो एक उत्थान होता है as a revolutionary intellectual एक करांतिकारी विचारक के रूप में वो 1924 से शुरू होता है 1924 इसलिए कर रहा हूं कि वह पहला लेख उन्होंने 1924 में लिखा जिससे हमें यह पता चलता है कि वह किसने कितने महत्वपूर्ण कितने गहरे और कितने प्रोफाउंड विचारक थे और ऐसे सब्जेक्ट पर लिखा यह लेख 1924 में जो बहुत ही मुकठिन है जिस पर एक पड़ा लिखा इंसान भी बहुत अच्छी तरह से नहीं लिख सकता है उतनी खूबी से नहीं लिख सकता है और उनकी उमर उस वक्त सत्रा साल थी और मैं बार बार यह दोराता हूँ जा भी मैं बोलता हूँ या कोई इंटरेक्शन होता है कि भगस सिंग के बारे में जो आप कुछ लिखें या पढ़ें तो ये खायल लख हैं कि भगस सिंग की उमर 23 साल में वो चले गए जुनिया से पांच-छे साल का जो पीरिड है वो सत्रा अठारा उननीस बीस इस बाइस उनमें से अंडरग्राउंड गुजरा बहुत सा वक्त उनका जेल में गुजरा इस पूरे पीरिड में और बाकिछी चीज़ है वो इस एक्टिविस्ट तो ये जो सत्रा साल की उमर में लेक लिखा में 24 में जो मतवाला में छपा निशयत पढ़ा होगा बहुत कम लोग पढ़ते हैं विश्व बंदुता यूनिवर्सल ब्रदरूट तो अब उस पर जिस तरह से वो विश्व बंदुता की बात करते हैं उसको आप कंपेर कीजिए आज जो हमारे G20 में वसुदेव कुटुम से ही शुरू करते हैं बहुत सिंग जी पर उनका शायद वसुदेव कम नहीं कुछ और मतलब था मतलब जो आज हम कहते हैं G20 का जो स्लोगन भारत में यूज किया गया कि दोनों ही लोग भागत सिंग ने भी वसुदेव कुटुम इसलिए इस्तेमाल किया क्योंकि वो हमारे देश में एक पुराना पुरानी इनरेटिंस थी जो हमारी परंपरा से ट्रडिशन में चलिया आई थी और वो एक हमारा महत्वपूर्ण एक इस्टें थी हम लोगों क जिसका हमको इस्तमाल करना चाहिए उसी को भागत सिंग ने इस्तमाल किया वही जी टूंटी में भी इस्तमाल हुआ बात तो यही कही गई ना कि हमारा यह हमारे संस्कृती है हमारी परंपरा है लेकिन उस परंपरा में कितना सच्चाई से उसको फॉलो करते हैं यह यह अब देखिए, जहां पर कोई गयर ना हो, यह उस देश की नहीं कर रहा है, विश्व की पर कलपड़ा कर रहा है, जहां कोई गयर ना हो, जहां एक दुसरे से दुश्मनी ना करते हो, जहां इंसान इंसान से प्यार करता हो, जहां सब एक दुसरे को परिवार मानते हो, भर्म वर्ग के नाम पर कोई इस तरह का दुश्मनी ना हो तो जहां जिस मुल्क में हम अपने ही देशवासियों में दुश्मन ढूटते हैं विश्की बात छोड़ दीजै तो वहां भगर सिंग के इस इस देश का कोई मकसब नहीं नहीं हदराता आज तो भगर सिंग ने तो ऐसे द एक प्लेटफॉर्म है जहां नौजवानों को जोड़ा जाता है 1926-1928 में वो अंदुसान सोचली स्टेबल बिगने असोसेशन जी जुड़ते हैं एचारे को एचारे में बदलते हैं समाजबात जोड़ते हैं दिल्ली में ही उसकी सभा हुई थी तो यह सब चीजे हैं जो सब्सक्राइब को एक करांतिकारी के रूप में डिखारती है और भगत सिंग हमारे सामने एक करांतिकारी विचारक के सामने के तरह से उभरते हैं नहीं जो पार्लिमेंट बिल्डिंग बनी है उसमें जिस Constitution of India की कॉपी रखी गई सरकार का कहना है कि वो अनेडिटेड है जो ओरिजनल Constitution है जिसमें सोशलिजम का जिकर नहीं था तो लेकिन भगत सिंग के अगर हम बात करें तो उन्होंने नाम बदल के सोशलिजम अपनी पार्टी में आड किया तो क्या हम आज हमारी सिर्फ कतनी और करनी में फरक आ गया है क्योंकि आज भी भगत सिंग को याद किया जाता है बलकि मौझूदा पार्टी और आम आदमी पार्टी पंजाब में इनको अपनी तरह से याद करते हैं तो ये सिर्फ कतनी करनी का फरक है या देश और समाज अलग दिशा में ले जाया जा रहा है ज उससे कैसे आप फाइदा उठाएं आपने आपके अपनी राजनीती में उसका कैसे इस्तमाल किया जाए वो हमारे जो राइट विंग ग्रूप्स हैं वो भी करते हैं और आवान्वी पार्टी जैसे लोग भगर सिंग और अमिट कर दोनों का इस्तमाल कर रहे हैं दोनों को हो लेघे हुँ मैं हमने कई वार इब बोला भी है कि बहुत अच्छी बात है ये कोई पार्टी भगर्ण सिंह के नाम पर भगर सिंह के उद्धेश्यों के देशों के लिज से रिख्तित्व को सामने रखके सरकार चलाने चाहती है लेकिन वो वो आपकी गवर्णiffe में भी द के ँपड़नेaloid लिकिन गांदी के साथ हम क्या करते हैं बगर सिंग का है भगर सिंग का फोटो लगाने से नहीं चलता अच्छी बात है लगाए आप लेकिन आप उस भगश सिंगर की विचाड़ाना को भी अपने आप में साथ करें उसको आप अपने कामों में अपने policies में धालने के कोशिश करें और ये बताने के कोशिश करें कि हम भगत सिंह के व्यक्तित से प्रभावित हैं, विचारों से प्रभावित हैं और हमारी सरकार की नीतिया भी भगत सिंग के विचारों पर ही चलेंगी, सब तो बात है, तो वो चीज अभी तक दिखाई नहीं दे रही है, अब आगे वो क्या करेंगे यह मालूम नहीं, अभी फिलाल उससे लगे कि हाँ वो वाकई में अपने आपको वारिस मानते हैं भागत सिंग का, और उससे देश की जनता को क्या असर पड़ेगा, क्या फाइदा होगा? देखे, तीन चीज़े हैं, तीन चीज़े हैं महतपून, जिनको महतपून मानता हूँ आज के हिंदुस्तान में, क्योंकि वो भागत सिंग के समय भी बहुत महतपून थी, इसलिए भागत सिंग ने उन चीज़ों को उठाया, दुख की बात यह है, और मैं यह बार-बार कह है तब यह हम भागत सिंग को कहते हैं, भागत सिंग आज भी रेलेवेंट है, हमें अफसोस होता है यह कहते हुए, कि भागत सिंग आज भी रेलेवेंट है, भागत सिंग रेलेवेंट नहीं होने चाहिए तो, क्योंकि भागत सिंग ने जो कहा है, वो हो जाना चाहिए था अफसुस की बात है कि हमने उन सब चीजों को उत्रा सीरिस नहीं लिया और हमने उनको सुल जाने की कुशिश नहीं की कुशिश की भी है तो बड़ी हाफ हार्टिट की है पांस दस परसंट बीस परसंट उसमें कुछ हासिल हुआ है बागी चीज़ा भी तक मौझूद है जैसे जो हमें करना चाहिए और जिससे हम भगत इसंग की विचारों को आडियाज को और या विरासत को हम कह सकते हैं कर हमने पूरा किया पहली चीज़ है एक तो आपसी भाईचारा जिस पर भगत नहीं पूरी जीवन अपना गुजार दिया कि कि आपकिसी भी तरह से से सेक्टेर ढूंडे की हम कोशिच ना करें और मैं इस बात को इसलिए बार-बार क्याता हूं कि भगस सिंग एका किला आदमी है इस हिंदुस्तान के फाइटर्स में जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों जगा सलिमरेट किया जाता है जी जी कोई नहीं मिलेगा आपको जी मैं पाकिस्तान पर गयाँ वह मृँने देखा है दो- їं बार गया ओगत सिंग के लिए और भगत सिंग के लिए जो मुहबत, जो जुड़ाव भागे सिंग के विचारों से पाकिस्तान में है, वो देखने वाला है. आप इमोशनली इतना मूविंग है वो, आप सोच नहीं सकते कि इस तना बड़ा तपका भागे सिंग को इस तरह से सुझते हैं. अब वो नहरू को नहीं इस तरह हैं, जो भागे सिंग को एक हेरो बनाती हैं, और आज बहुत सारे लोग पूछते हैं, मैं यह कहता हूं, यह इस तरह के सवाल है, भागे सिंग को आप कभी किसी अलगाव वास से नहीं जोड़ सकते हैं. सब के साथ कुछ नग कुछ इसूज हैं, नहरू के साथ भी हैं, अंबेडकर की बात तो होती है, होनी चाहिए, अंबेडकर की लडाई उन्हीं लोगों के अधिकारों के लिए थी, लेकिन भागे सिंग ने उसी पीरिड में एक नौजवान की हैसी से, क्या कुछ बोला, क्या कुछ लिखा, वो भी देखने की जुरुत है, एक छोटी सी उम की, जिसका हम सम्मान करते हैं, लेकिन वो एक trained scholars हैं, और उनके बात समय रहा लिखने पढ़ने का, भगर सिंग के पास तो समय नहीं था, उसके बावजूद उस आदमी ने इतना कुछ सोचा, इतना कुछ कहा, और लिखा, अपने छोटे से जीवन में, छोडी शीपे जो कु अधिकारों की मांग क्या कर सकते हैं, समानता की उम्मीद क्या कर सकते हैं, जब हम खुद अपने समाज में, अपने ही साथ समाज के लोगों के साथ समानता के वेवार नहीं करते हैं, तो पहले तो हम समानता के वेवार करना शुरू करें, तब हम अगर सिंग कर सकते हैं, तो वो आतमी इतना strongly लिखता है, उस वक्त लिखता है, जब हम अजादी के लड़ाई लड़ रहे हैं, अंग्रेदों से, उस वक्त भी वो कहा रहा है, कि अंग्रेदों से लड़ाई तो आप लड़ रहे हो, अजादी के लिए और समानता के लिए, लेकिन पहले अपने समाज में समनता लाओ, तो ये एक बड़ा महत्वपूर्ण इश्यू था भगैसिंग के लिए, जिस पर वो passionately लिखते थे, अब बोलते थे, दो, तीसरी चीज, तीसरी चीज है, जो आज, मैं उन चीजों को कह रहा हूं, जो आज ज़रूरी है हमारे समाज में, और आज उतनी ही strongly और जिनकी शकल आज भी उतने ही बुरी है, हमारे समाज में, चाहिए वो भार में धर्मानता हो, चाहिए वो जाती के स्कूले के लड़ाई हो, तीसरी चीज है, अमीर और गरीब का फर्ख, अमीर और गरीब का फर्ख मिटाए जाए, policy सरकार की ऐसी हो, जिसमें उस गरीबी के फासलेद दूर हो, दुख की बात ये है के गरीब वरीब हो रहा है, अमीर अमीर हो रहा है, यह फासलेद कम होने के बजाए, भगत सिंह ने तो अपने मैनिफेस्टों में, लाजवान भारा सवा के, openly लिखा, strongly लिखा, कैटेगरिकली, कि मैं ऐसे सरकार की अपेक्षा करता ह हो, अपने आजादी के बार, जो 98 फिसदी लोगों की भागेदारी से चले, दो परसंट अमीरों की भागेदारी से नहीं, 98 परसंट शेल रूल, नौट टू परसंट, जो जो आदमी ये openly कह रहा है, कि मैं 98 फिसदी लोगों की भागेदारी चाहता हूं, उस सरकार में, तो लोगों की भागेदारी भी दूर हो, और कोई आदमी एक दूसरे को एक्सलाइट न करे, शोषर न करे, तो इस तरह का समाज होना चाहिए, तो आज जो देश है हमारा, उसमें इन सब तीन चीज़ों की ज़रूरत है, और भगत सिंग की ये तीन चीज़े सबसे बड़ी वि पिचलित कर देता है ये सवाल, वाइलन्स और नॉन वाइलन्स का जो सवाल हुटता है, प्रोटेस्ट करें या सरकार को अपील लिख लिख के अपनी बात मनवाएं, ये वाला भी एक सवाल, स्टूडेंट्स क्या करें, वो प्रोटेस्ट करें, वो आंदोलन करें, या वो क माज जिस भागत सिंग को याद करता है क्या ये एक ही भागत सिंग है ये सवाल बहुत बारुफाय जाता है कि इस्टूडेंस का काम तो युनिवर्सिटी में पढ़ना है को जाके पढ़ना है उनको राजनिती नहीं करने चाहिए भागत सिंग ने तो 1925-25-26 में बड़े आर् है उनसे ये पूछिए है कि भागत सिंग, सुगदेव, भगवदेची अरहनवोरा, चंशेगराजाद या और उनके साथ ही सब लोग, ये लोग कौन थे? ये लोग सब छातर थे. यह सब लोग छातर राजनिती का पूड़क्ट है. इन सब लोगों ने देश की अजादी के के लिए लड़ने की का फैसला किया, जब वो अपने कॉलेजेज में थे, सब ने इपनी स्कूल एजूपिशन भी कॉलेज एजूपिशन पूरी नहीं की. इस लड़ाई को लड़ने के लिए. दूसरी चीज, जब ये सवाल करया था, तो लोग कहते हैं कि साथ, वो तो अरे भाई, भगे सिंग ने तो openly कहा है ये, कि हमारी लड़ाई सिर्फ आजादी की लड़ाई नहीं है. हमारी लड़ाई इन उदेशों के लिए, जो मैंने भी आपको थोड़े पहले बताएं. जब तक ये उदेशे हमें प्राप्त नहीं होते हैं, तब तक हमारी है, किसा ये लड़ाई तो अंग्रेaurais जों चे ती उस वक्त जो ये लड़ रहे थे तो थो भई आज हुई सओल है. बगे सिंग को अगर आप मάνते हो तो बड़ें सिंग की मी मानों? बगे सिंग की बात को खराबियां हैं, बुराईयां हैं, कुरीतियां हैं, उनके खिलाफ लड़ना, अत्याचार हैं, उनके खिलाफ लड़ना, तो ये तो एक छातरका का मकसद होना चाहिए, समाज को बदलना, सिर्व उसका पढ़ाई करना मकसद थोड़ी है, वो भी कीजिए, उसके साथ साथ, जो यह सामने आपके चैलेंजिस हैं उनको भी आपको फेस करना है तो जो आवाम याद करती है भगत सिंग को और खासता और से रूलिंग पार्टी जब याद करती हैं क्या यह दो अलग भगत सिंग है क्या लोगों में अभी भी वह विचार जिंदा है कि हां हमें संगर्श करना बड़ेगा या यह मुश्किल हो गया है अब यह देखिए ऐसा है यह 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 जो यह जो चीजे हैं हर आदमी यह चाहता है कि बगत सिंग किसी दूसरे के परिवारमें पड़ा हो है एँ मेरे घर में भगैस सैन प्धा हो तो लोग बहुत अच्छा लगता है वैता है को सब गुछ करना है लेकिन यह कोई नहीं चाहता है कि भगैस सिंग्ह के बताई हुए रास्ते पाचले चुकि वह बड़ा इना है आसान चीज है भागे सिंग की विरास्त को राष्टबाद को शाहदत को सलिमिरेट कीजिए 23 मार्च अठाई सितंबर को याद कीजिए बागे साल भूल जाएए बागे साल जो रुपने की वो बड़ी सुविदा जनक चीज़ है आप एक टोकन रिमेम्बरेंस भी हो गया और काम भी चल गया तो वो उसमें बड़ा बड़ा कन्वीनिंट तरीका है और ये बगए सिंग के साथ ही नहीं और बहुत सारे जो हमारे करांट विचारक हैं और गाश्वादीनेता हैं सब के साथ यह हो रहा है बगए सिंग जैसे लोगों के जादा हो रहा है क्योंकि उनकी जो विचार जारा है वो जादा मुश्किल है उसको फॉलो करना उस पर चलना वहासान नहीं है तो फिर मेरा आखरी सवाल कि उनकी विरासत जो है वो उसके हकदार असल हकदार कौन है उसके अशल हकदार हैं वो लोग जो जो फॉर लुकिंग है वो नौजवान जो आगे देखते हैं, जो पीछे नहीं देखते हैं, जो यह जानते हैं कि इस देश में, इस मुल्क में, इस दुनिया में, जो जियातिया हैं, जो जो बुराईया हैं, जो जो शोशन है, धर्म के नाम पर, जाती के नाम पर, अमीर हरीब के नाम पर, जो लोग बड़ चाल premium यह कर रहे हैं उन लोगों को वो लोंग थाह'll वह लोग को करद बड़ता को जो जो यह कहते हैं कि साफ धर्म जो है वह नहीं आसता ही राश्वाद है तो अपना आपको नस्तिक कहाता है तो नहीं हैं तो जो आप लोग अपनी राजनीती में धर्म जाती को खीशते हैं, अमीर गरीब के फर्क को कीशते हैं, उन लोगो के लिए भागत सिंग का कोई संबंद नहीं है. बागत सिंग उनी का हीडो है, वो चाहे किसी भी पाटी में हो, किसी भी जगा हो, अगर वो भाती जनता पाटी में और इन उद्देशों पर चलते हैं तो मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आप मानो ना फिर आप वहां रहो नहीं पाऊगे अगर भगर सिंग की इन बातों को आप मानोगे इन उद्देशों पर चलोगे तो आप ऐसी जगह रहोगे नहीं जहां इस तरह की संकीन सारा अपनाई जाती हो जिस पर संकीन विचारदार पर चला जाता हो तो उसमें और वह एक ऐसे समय के नेता नहीं थे बहुत कंफुर्टीबल टाइम रहा हो बहुत पीरेड है बहुत मुश्किल पीरेड है उसमें उसमें सामपरदाइक ता भी है उसमें बिटिश कुलोनिय हमारा उपने वेश्वाद है उसकी उसका उसका एक डंडा भी था लड़ाई उससे आप लड़ रहे हैं तो जाहरे कि उसके साथ खलाफ आपके ऑपरेशन भी है और बहुत पावंदियां हैं उन पावंदियों में आपने जीवन गुजारा पढ़ने लिखने के लिए पावंदियों में आत्म साथ करके उस पर चलने की कुश्चिश करनी चाहिए तभी एक एक सही सम्मान है भगय सिंग का वरना तो फादा नहीं और मैं सासा भी कहता हूं बाद बाद ही कहता हूं कि भगय सिंग को तो अंग्रेजों ने एक बार मारा एक बार फांसी दी हम पर फांसी की का नाम सिर्फ कमें दो दिन लेते हैं साल में बादी सिरु मैंलकikes को इन आ अधिया टाच बहुटलेग है यही थी आज की चर्चा देखने के लिए शुक्रिया न्यूस क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा फिर मिलेंगे शुक्रिया